हेलो दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम वीडियो में देखेंगे keral में एक ऐसा मंदिर है जिसका रहस्य ऐसा है जिसे विज्ञान भी नहीं समझ पाया है। तिरुवरपु मंदिर में भगवान कृष्ण की मूर्ति स्थापित है। कहा जाता है कि अगर भगवान को भोग न लगाया गया तो भूख से मूर्ति पतली होने लगती है। भारत में भगवान श्री कृष्ण के काफ़ी मंदिर हैं और इनके बारे में आप जानते भी होंगे, लेकिन देश में एक ऐसा भी मंदिर है जिसके कपाट सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण कभी बंद नहीं किए जाते। यह मंदिर है keral के तिरुवरपु में, जो मीनाचिल नदी के किनारे बसा है और अपने सुंदर आर्किटेक्चर के लिए फेमस है। हालांकि मंदिर की सबसे खास बात यह स्थापित श्री कृष्ण की मूर्ति है। मंदिर को ग्रहण के दिन बंद नहीं करने के पीछे भी एक कहानी है। कहा जाता है कि एक दिन सूर्य ग्रहण के दिन इस मंदिर को बंद रखा गया, लेकिन अगले दिन मंदिर के पुजारी जब गर्भगृह में अंदर आए तो वह श्री कृष्ण की मूर्ति को देखकर दंग रह गए, क्योंकि वह पहले से काफी ज्यादा पतली लग रही थी। शंकराचार्य जब यहाँ पर पहुंचे तो उन्होंने बताया था कि श्री कृष्ण को एक दिन भी भूखा रखने के कारण ऐसा हुआ है। तब से इस मंदिर के में समय पर श्री कृष्ण को भोग लगाया जाता है। इस मंदिर में श्री कृष्ण को क्यों रात को लगाया जाता है भोग? भगवान को सबसे पहला भोग रात तीन बजे लगाया जाता है और इसके लिए मंदिर के दरवाजे रात के दो बजे खोल दिए जाते हैं। यही नहीं, जब मंदिर के कपाट खोले जाते हैं तो पुजारी चाबियों के साथ हाथ में हथौड़ा लेकर जाते हैं, क्योंकि अगर चाबी से ताला ना खुले तो उसको तोड़ दिया जाता है और समय पर मंदिर के कपाट खोल दिए जाए। कहा जाता है कि श्री कृष्ण ने जब कंस का वध किया था तो उनको बहुत ज़्यादा भूख लग रही थी और इसीलिए समय पर उनको भोग लगाया जाता है। अगर समय पर भगवान को भोग नहीं लगाता तो उनकी मूर्ति पतली होने लगती है। इस मंदिर से जुड़ी बहुत सी कहानी है, लेकिन इन सभी से सबसे ज़्यादा प्रचलित है विलमलयम स्वामीयर की। करीब पंद्रह सौ साल पहले विलमलयम स्वामीयर एक नाव में सवार होकर नदी से गुजर रहे थे, लेकिन अचानक न उनकी नाव रुक गई। काफ़ी कोशिशों के बाद भी जब नाव नहीं चलती तो वह उसे उतरे, लेकिन तभी सारा पानी सूख गया और उनको एक पाँच फीट की भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति दिखाई दी। उन्होंने उस मूर्ति को उठाया और आगे बढ़े। कुछ समय बाद तिरुवरपु गांव पहुंचने के बाद उन्होंने उसे एक स्थान पर रखा और खुद स्नान करने चले गए। जब वह वापस लौटे और मूर्ति को उठाने की कोशिश की तो वह उसे हिला भी नहीं सके, जिसके बाद इसी जगह पर भगवान श्री कृष्ण का भव्य मंदिर बना हुआ है।
श्री कृष्ण की मूर्ति नदी में कैसे पहुंची? ऐसा माना जाता है कि इस मूर्ति का संबंध महाभारत काल से है और इसे खुद श्री कृष्ण ने पांडवों को भेंट किया था, तो फिर यह नदी में कैसे जा पहुंची? जिसके जवाब में कई लोग मानते हैं कि अपने राज्य को कौरवों से हारने के बाद जब पांडव वनवास जा रहे थे तो उन्होंने श्री कृष्ण की प्रार्थना की वह उनको अपनी एक मूर्ति दे दे, जिससे उन्हें यह आभास होता रहेगा कि उनके इस सफ़र में भगवान उनके साथ है। उनकी प्रार्थना को मानते हुए श्री कृष्ण ने उनको यही मूर्ति भेंट की थी। अपने वनवास के दौरान उन्होंने चौदह साल इसकी पूजा की और वनवास के खत्म होने के बाद वह इसको ले जाने लगे, लेकिन जहाँ पर वह रुके थे वहाँ के मछुआरों ने उनसे मूर्ति को वहीं रहने देने की प्रार्थना की, जिसके बाद उन्होंने इस मूर्ति को उनके गांव में स्थापित कर दिया। मछुआरों ने कई साल इसकी पूजा की, लेकिन अचानक उन पर संकट आने लगे। परेशान होने के बाद वह एक साधु के पास पहुंचे तो उनको पता चला कि वह श्री कृष्ण की पूजा सही से नहीं कर पा रहे हैं और ऐसे में उनको इसे विसर्जित कर देना चाहिए। मछुआरों ने भी ऐसा ही किया, जिसके बाद कई सालों तक यह पानी में डूबी रही और उसके बाद विल मलयम स्वामीयर को मिली। हम उम्मीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि आप हमारे आने वाले ज्ञान के वीडियो में शामिल हो सके। धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।